दोस्तों, आज बॉलीवुड के multi talented actor Sushant Singh Rajput हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन इन्होंने अपनी मौत के कई राज पीछे छोड़े हैं, जिसका जवाब सभी को ढूंढना काफ़ी मुश्किल सा लगता है। हालाँकि मुंबई पुलिस ने sushant singhrajput की मौत को खुदकुशी बताया, लेकिन फैंस का मानना है कि सुशांत की मौत का कारण बॉलीवुड इंडस्ट्री में होने वाली गुटबाजी है और भाई भतीजावाद है। अब सोशल मीडिया पर गुटबाजी और नेपोटिज्म को लेकर बड़ी बहस शुरू हो गई है, जिसमें कई लोग sushant singhrajput की मौत का जिम्मेदार करण जौहर, यशराज फिल्म्स और सलमान खान को बता रहे हैं। कई लोग नेपोटिज्म के खिलाफ खुलकर सामने आए हैं और अपने अपने ढंग से बॉलीवुड इंडस्ट्री को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। यहां तक कि कई सेलेब्स ने भी बॉलीवुड इंडस्ट्री की पोल खोल कर रख दी है। इस बीच खबर है कि करण जौहर का most popular show coffee with Karan खतरे में पड़ गया है। इस शो में करण पॉपुलर स्टार्स को लेकर आते थे और बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़े कई खुलासे किया करते थे। इसी के चलते ये शो टीआरपी के मामले में सबसे आगे हुआ करता था। लेकिन अब sushant singhrajput की मौत के बाद लोगों से मिल रहे ऐसे रिस्पॉन्स के बाद फिल्म और टीवी इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर्स सतर्क हो चुके हैं। वो किसी भी तरह का कोई रिस्क लेना नहीं चाहते, इसलिए वो अपनी प्लानिंग में बदलाव करने की सोच रहे हैं। जिस तरह से विरोध हो रहा है उसे देखते हुए मेकर्स डर गए हैं, जिसके चलते उन्होंने करण का शो नहीं करने का फैसला किया। आपको बता दें कि करण जौहर का most favourite show coffee with Karan का सीजन सेवन जल्द ही आने वाला था। यहां तक कि इस शो का टीजर भी रिलीज हो चुका था, जिसमें करण जौहर अभिनेत्री कटरीना कैफ, विकी कौशल को लाने वाले थे। लेकिन अब खबर आ रही है कि शो के निर्माता इस शो को ही खत्म कर देंगे। निर्माताओं को लगता है कि अगर वो ये शो शुरू करते हैं तो ट्रोलिंग का शिकार हो सकते हैं, क्योंकि शूटिंग की खबरें छुप नहीं सकती। इसके साथ साथ कई सारे बड़े ए लिस्ट एक्टर्स भी शो का हिस्सा बनने से डर रहे हैं। वो नहीं चाहते कि शो में जाने की वजह से उन्हें लोगों के गुस्से का शिकार होना पड़े, इसलिए अब तक मेकर्स कई सारे स्टार्स से बात कर चुके हैं और कह चुके हैं कि उन्हें शो पर नहीं आना है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि करण जौहर का popular show coffee with Karan फिर से टीवी पर प्रसारित किया जाना चाहिए या नहीं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।